एक हारे एक जीते शुरू हो चुकी है शिलंका में प्राइ सीरीज हैश्टैग आकाश वानी पर यही तो बात करेंगे आज कि किस तरहां से पहला मुकाबला हारे जरूर लेकिन दूसरा मुकाबला जीते शिलंका से हार बांगलादेश से जीत और जो सबसे अच्छी चीज जो पसंदाई मुझे वो ये थी कि टीम में बदलाव नहीं किया गया जो टीम खेली थी श्रिलंका के सामने वही 11 के साथ कप्तान रोहिच शर्मा उतरे दूसरे मुकाबले में नमबर तीन पे भेजा रिशापंत को यानि की मौका दे रहे हैं कि चली आपको अगर निखरना है टीट्वेंटी फॉर्माट है इस अलवेज अबवाओ अब टॉप थी बैसमें तो आई विल गिव यू अनदर ऑपरचुनिटी विजे शंकर की तारीफ करने पड़े ही क्योंकि मुझे लग रहा था कि वी वर अब बोलर शॉट पर जिस तरह से उन्होंने चार ओवर डाले तो दो विकेट के साथ उनने अपना स्पिल तो जरूर खतम किया और एहसास नहीं होने दिया कि आप एक बोलर शॉट है तो यह गिव यू अप्टिक पंडिया के साथ अगर किसी उखड़ा करना चाहते हैं वीजे शंकर इस प्रोवाइडिंग डैट ओप्शन देखते हैं उनकी बैटिंग कितनी आती है अवर्ड ऑन रिशाप पंथ ही जिस लूजिंग आउट ऑन सम वैल्यूबल ऑपरचुनिटीज पहले मैच में रन अबॉल 22 थे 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 थोड़ा सा क्रिटेसिम भी मिला उनको दूसरे मैच में तो रन अबॉल ही बनाना था नमबर तीन पे भी भी भेजा था बहुत समय बचा था ही मिस्ट आउट ऑन गोल्डन ऑपरचुनिटीज विल्हाफ टून अवरी सून क्योंकि इतनी आसानी से इनको मिलेंगी नहीं इनको क्या किसी को भी नहीं मिलती बट देन अवर्ड ऑन अब कैटन रोहिच शर्मा थोड़े रन्स एकदम अगाल गया एक शतक जरूर जड़ा था था ता तौट आफिका में बट बेसाइज बसाइज तो यह पता चलता है कि अगर रोहिच शर्मा जैसा बले बास भी ऐसा वा था विरात ओली के साथ भी एक स्टेंड़ डूट रौट विराट गे साथ एक तेंड एक पता चलता है क कि अगर किसी को हम चांस दे रहे हैं नए खिलाडी को तो इसके साथ भी हमें उतनी ही पेशन्स रखनी पड़ेगी जितनी हम अपने स्टार खिलाडियों के साथ रखते हैं that is when you'll you'll find a real gem last but not the least शिकर बेफिकर I love him to bits क्या खेल रहा है ना यार in fact last IPL से अभी तक अगर देखे हैं third highest run scorer in the IPL season 10 2017. since then his white ball numbers have gone to another high and his stature has been increasing many fold well shikhar keep going brother you've been watching Akash Wani thank you so much for all your love and support but now do a thing quickly subscribe and like and share and let the word spread